Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से प्रधान शिक्षक से संबंधित है। जैसा कि आप जानते हैं कि प्राइमरी स्कूलों में प्रधान शिक्षक की बहाली होनी है और ये जो बहाली का प्रोसेस है, एक एग्जाम के थ्रू होने वाला एग्जाम जो कंडक्ट करा रहे हैं वो बीपीएससी है। तो सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि बीपीएससी का ऑफिशियल साइट क्या है। तो बीपीएससी का ऑफिशियल साइट ये है B P S C dot B I H dot N I C dot in. यहाँ पे देखेंगे तो आज के डेट में यानी तेईस तीन, तेईस मार्च दो हज़ार बाईस के डेट में अपडेट आपको दे दिया गया है और यहाँ पे सिलेबस वगैरह सारा चीज़ दे दिया गया है, जनरल स्टडीज़, डीएलएड, ये सारी चीज़ आपको दे दिए गए हैं। और यहाँ पे तो ये हो गया आपका सिलेबस वाला। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, केवल क्लिक कीजिएगा, ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। इस पर क्लिक कीजिएगा, डाउनलोड होना ये स्टार्ट हो जाएगा। इसके साथ ही अगर नोटिस पढ़ना चाहें तो यहाँ से एडवर्टीजमेंट पूरा पढ़ना चाहें, यहाँ से इंस्ट्रक्शन फॉर अप्लाई ऑनलाइन, तो यहाँ से क्लिक करके आप आराम से पढ़ सकते हैं। और भी जो मुख्य चीज़ें होंगे, कब से अप्लाई होंगे और कब लास्ट डेट है, तो ये अप्लाई मेरे ख्याल से अट्ठाईस मार्च से ही स्टार्ट हो रहा है। अब इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे तो उसमें क्लियर हो जाएगा। साथ में पिछले वीडियोस में हमने नहीं बताया था कि कहाँ से ऑनलाइन अप्लाई होता है, तो देख लीजिए। सबसे पहले हम आपको बता दें B P S C dot B I H dot N I C dot in, इस पर जाइएगा। इस तरह का विंडो आपके सामने खुल के आएगा जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो। और यहाँ पे दिया गया है अप्लाई ऑनलाइन। अप्लाई ऑनलाइन तो जब भी अप्लाई का जो डेट दिया गया, मान लीजिए अट्ठाईस मार्च से डेट दिया गया है, तो अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कीजिएगा और वहाँ पे आपको आ जाएगा, मतलब एक रो में आ जाता है, पूरा रो लिखा हुआ। और मतलब यही प्रधान शिक्षक से संबंधित जो इन्होंने क्या लिखा है, हेड टीचर, हेड टीचर से संबंधित आ जाएगा। और उसको लास्ट में इंस्ट्रक्शन वगैरह के बाद सबसे लास्ट में अप्लाई के लिए दिया जाएगा। आपको ऑनलाइन अप्लाई के लिए वहाँ क्लिक करके पूरा फॉर्म फिल वगैरह करके आप आराम से आगे का प्रोसेस कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है कि आप समझ गए होंगे कि अप्लाई ऑनलाइन यहाँ लिखा हुआ है तो यहीं से अप्लाई करना है आपको। इससे संबंधित मेरे ख्याल से आपके पास प्रश्न नहीं होना चाहिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं ना, एडवर्टीजमेंट पे क्लिक करते हैं और इसको डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं डाउनलोड होता है या, या नहीं। डाउनलोड हो गया ये, इसको करते हैं ओपन और ये देखते हैं ओपन होता है कि नहीं। ओपन भी हो गया, चलिए ये ओपन हो गया और ये आपके सामने लाइव हमने दिखाया। और टोटल जो सीट है प्रधान शिक्षक के कुल जो पद हैं वो कितने हैं, कोई ये हैं चालीस हज़ार पाँच सौ छः पद हैं, चालीस हज़ार पाँच सौ छः पद हैं जिस पे ऑनलाइन आवेदन लिए जाने हैं। अब ये साइट यहाँ पे भी दिया गया, ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इसी यही साइट ऑफिशियल, इधर उधर जाके ज़्यादा कूदफान मत कीजिएगा, जो साइट है उसी पे जाके ऑनलाइन आवेदन कीजिएगा। अब किस तरीके से कित-, कितना कितना सीट है, किस तरीके से बांटा गया वो अपना अपने अनुसार देख ले, किस तरह के महिला को कितना कितना सीट दिया गया है। टोटल अपना जिस तरीके से आपको देखना है देख लीजिए।
अब यहाँ पे चलें, सीट को हम डिफाइन नहीं कर रहे हैं, कौन अप्लाई कर सकते हैं ये आपका बहुत ज़रूरी है कि कौन इसमें भाग ले सकते हैं। वेतन की बात किया जाए तो वेतन प्रारंभिक वेतन क्रमशः तीस हज़ार पाँच सौ एवं राज्य सरकार द्वारा समय समय पर किए जाने वेतन पुनरीक्षण के आलोक में परिवर्तनीय होंगे। इन्होंने नया एक सेगमेंट बनाया है तीस हज़ार पाँच सौ का। चलिए <laughs> यहाँ पे देख लेते हैं शैक्षणिक योग्यता का। सबसे पहले जरूरी क्या है, तो सबसे पहले ये जरूरी है कि भारत का नागरिक हो, भारत के नागरिक में क्या हो, तथा इन्होंने जोड़ा है यानी बिहार के निवासी भी होना चाहिए, वही अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे ये देख सकते हैं कौन कितना कितना चाहिए उन्हें। मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक उत्तीर्ण हो, बाकी अनुसूचित जाति के लिए इनके लिए ये छूट, ये सारी चीज़। इसके अतिरिक्त तीन नंबर पॉइंट पढ़ रहे हैं, मान्यता प्राप्त संस्था से डीएलएड, बीटी, बीएड। देखिए यहाँ पे बीएड भी है तो वहाँ डीएलएड सिलेबस में दिया गया तो मत पूछ लीजिएगा सर बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, निश्चित रूप से कर सकते हैं। ये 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 उत्तीर्ण होंगे वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त वर्ष 2012 या उसके बाद नियुक्त शिक्षक हेतु शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो एवं वर्ष 2012 से पूर्व नियुक्त शिक्षकों के लिए दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। दक्षता परीक्षा क्या होगा, उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। साथ में नोट यहाँ दे दिया गया है कि अगर आप शिक्षक पात्रता परीक्षा से अभिप्रेत हैं तो बिहार सरकार या केंद्र सरकार, यानी बिहार सरकार जो बीटीईटी कराता है वो, या केंद्र सरकार यानी सीटीईटी कराता है वो, एक से पाँच या छः से आठ शिक्षक के पद पर नियुक्त हेतु आयोजित होने वाली पात्रता परीक्षा। ठीक है, अभी यही चीज़ इंग्लिश में भी दिए, दे दिया गया है। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो चर्चा होता है कि इसमें कौन भाग लेंगे या नहीं भाग लेंगे, भाग लेंगे, तो देखिए अभी तक के प्रावधान के अनुसार जो भी वैसे शिक्षक जो नवनियुक्त हुए हैं वो इसमें भाग नहीं ले सकते हैं। वो इसमें क्या हो सकते हैं, भाग नहीं ले सकते हैं। वो आपके अभी जो नियुक्त हुए हैं शिक्षक तो वो भाग नहीं ले सकते हैं। एक और चीज़ आप पूछना चाहेंगे क्यों नहीं ले सकते हैं, हम स्नातक ग्रेड वगैरह के, तो इसमें हम चर्चा कर लेते हैं। एक, एक लाइन में नहीं ले सकते हैं जो नवनियुक्त अभी शिक्षक बने हैं, इस लाइन के अनुसार हम नहीं रोक रहे हैं, ये जो नोटिफिकेशन है वो रोक रहे हैं, हमको नहीं मतलब, हम तो कहेंगे जो बेरोजगार है उनको रोजगार मिले तो और अच्छी बात है, सबको भाग देना चाहिए, भले अनुभव वाले को जॉब दे दीजिए। चालीस हज़ार सीट कैसे भर जाएगा हमें तो पता नहीं, लेकिन चलिए अच्छी बात है, फाइट करने के लिए सबको देते तो और मज़ा आता, भले ही कितना टफ एग्जाम ले लेते, लेकिन नहीं देना है। चलिए ठीक है, अनुभव पे चर्चा कर लेते हैं, अनुभव क्या कुछ है। अनुभव में है पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था अंतर्गत पंचायत प्रारंभिक शिक्षक या नगर प्रारंभिक शिक्षक के मूल कोटि के पद पर न्यूनतम आठ वर्ष की लगातार सेवा। कितना वर्ष की? आठ वर्ष की लगातार सेवा ये मांगा गया है।
इसके बाद मतलब अनुभव आठ वर्ष चाहिए, वो भी लगातार। ख में है पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था अंतर्गत स्नातक शिक्षक जिनकी सेवा संपुष्ट हो, जिनकी सेवा सेवा जो है संपुष्ट हो, संपुष्ट मीन्स कहा जाता है कंफर्म एक तरह से, अंग्रेजी में देखिएगा तो यहाँ एक दो लिखा है ना, यहाँ पे देखिएगा service are whose service are confirmed, यानी कंफर्म्ड हो चुका है, संपुष्ट हो चुका है। इसका मतलब नियुक्त होने के दो साल के बाद का मेरे ख्याल से जिक्र किया जाए कि दो साल में वो कंफर्म हो जाते हैं, शिक्षक बन जाते हैं, वही चीज़ लिखा गया। आगे लिखा गया उक्त अवधि की गणना योगदान की तिथि, कंफर्म कब होता है, जब आप योगदान करते हैं उस तिथि से देखा जाता है, नहीं तो अगर आपने ट्रेनिंग नहीं लिया हो तो प्रशिक्षण अर्हता प्राप्त करने की तिथि जो बाद की तिथि हो, जो भी बाद की तिथि हो, यानी उसके बाद उन्होंने प्रशिक्षण लिया, अभी प्रशिक्षण लिया और वो कंफर्म हो गए, तो जो बाद की तिथि हो के आधार पर की जाएगी, उसके आधार पे किया जाएगा। तो ये दो चीज़ इन्होंने लिखा है। ये अनुभव चाहिए, जिसके कारण हमने बोला कि ये सेवा संपुष्ट के कारण, क्योंकि अभी तो आप नवनियुक्त बने इसलिए आप भाग नहीं ले सकते हैं, लेकिन होना चाहिए था सभी का। और ये सारी चीज़ पढ़ लीजिएगा, अनुभव वगैरह मांगा गया है, उम्र वगैरह देख लीजिएगा, साठ वर्ष निर्धारित से अधिक नहीं होना चाहिए, ये सारी चीज़ आप अपना देख लीजिएगा। लिखित परीक्षा के बारे में साक्षात्कार नहीं होगा, इंटरव्यू नहीं होगा, अच्छा चीज़ है। विज्ञापित पदों के विरुद्ध नियुक्ति हेतु सुयोग्य उम्मीदवारों के चयन के लिए आयोग द्वारा लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। यह लिखित परीक्षा 150 प्रश्नों की होगी जो वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय होंगे, समान जिसमें सामान्य अध्ययन 75 अंक एवं तथा डीएलएड विषय 75 अंक का होगा। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 0.25 अंक का निगेटिव मार्किंग होगी। परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी। क्लियर समझ गए? देखिए डेढ़ सौ प्रश्न रहेंगे, टोटल ऑब्जेक्टिव रहेगा और टोटल ऑब्जेक्टिव के साथ ही इसमें सिलेबस में सामान्य अध्ययन के जो प्रश्न होंगे वो 75 होंगे। और डीएलएड, डीएलएड कहा जा सकता है इसको, आप बाल विकास समझिए एक तरह से, जो आप लोग सीटेट वगैरह में बाल विकास के नाम से जानते हैं, कुछ चीज़ों को बाल विकास में वो इंक्लूड, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, किस चीज़ों को वहाँ पे खींच लिया जाता है कि कुछ उस तरह के प्रश्न आपके, यानी जो भी आप एक शिक्षक बनने के बाद पढ़ा रहे हैं वो सारी चीज़ मैटर आ जाएंगे। साथ में और भी बहुत सारी चीज़, स्कूल के प्रावधान वगैरह बहुत सारी चीज़ इसमें आ जाएंगे। सिलेबस एक बार देख लीजिएगा, सारी चीज़ वो सारी चीज़ आ जाएंगे। खास करके प्रधानाध्यापक पे बन रहे हैं तो क्या होना चाहिए, ये सारे मतलब जितने उनके कार्य हैं, जितने उनके सारे चीज़ है वो सारी चीज़ इसमें आनी चाहिए। और इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, अगर गलत होगा, एक प्रश्न गलत होगा zero point two five negative marking में चला जाएगा, यानी उतना कट जाएगा। समय टोटल आपको मिलेंगे दो घंटे, इंटरव्यू नहीं होगा। आ, बाकी सब ये पढ़ना चाहें तो आप अपना पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे आपको हम डेट दिखा दें, और तो मुझे नहीं लगता है कि क्या कुछ है। ये सारा चीज़ जाति का कोड वगैरह जब ऑनलाइन भरिएगा तो ये सारी चीज़ देख सकते हैं। मुझे जो विशेष है वो मैं आपको बता दूं, पैसा आप देख लीजिए कितना कितना लगेगा। शुल्क है सामान्य अभ्यर्थियों के लिए सात सौ पचास रुपये, केवल बिहार राज्य का अनुसूचित जाति ये जो है, अब बिहार वासी को मांगा ही नहीं, केवल बिहार की क्यों कह रहे हैं मुझे नहीं पता। ये सारी चीज़ देख लीजिए, तो सात सौ पचास रुपये लग रहे हैं सामान्य अभ्यर्थी को, बाकी लोगों को इतना हो सकता है कि कुछ और इन्होंने जोड़ा हो। चलिए, ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने से संबंधित तिथि एवं निर्देश निम्नांकित है। ऑनलाइन आवेदन कितना तारीख से है? अट्ठाईस तीन दो हज़ार बाईस से चालू हो रहा है। ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि है चौबीस चार दो हज़ार बाईस। तो अगर भरना हो तो ज़रूर भर दीजिएगा अट्ठाईस तीन दो हज़ार बाईस से पहले, अट्ठाईस तीन दो हज़ार बाईस के बाद जरूर भर दीजिएगा, अट्ठाईस मार्च दो हज़ार बाईस के बाद भर दीजिएगा, बाईस चार यानी बाईस अप्रैल दो हज़ार बाईस से पहले भर दीजिएगा। तो हमने बता भी दिया है कि आपको कहाँ भरना है। ऑनलाइन हमने जो दिखाया था वहाँ से क्लिक करके जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। अट्ठाईस से वो मेरे ख्याल से वहाँ पे आ जा, आ जा रहा है। हमने देखा था पिछली बार क्लिक करके, लेकिन समय अभाव के कारण इस पर वीडियो नहीं बन सका। अब ये सारी चीज़ आप देख सकते हैं। फ़िलहाल जो बताना था वो हमने बता दिया, ये ऑनलाइन से संबंधित सारा चीज़ दिया गया है। तो मुझे लग रहा है कि फ़िलहाल सारे चीज़ आपके क्लियर हो गए हैं। सिलेबस कहाँ से डाउनलोड करेंगे, क्या कुछ हो सकता है, वो सारी चीज़ हमने इस वीडियो में सारा स्पष्ट कर दिया। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। कोई दिक्कत होता होगा या कोई परेशानी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Okay, bye bye.
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।